हेलो दोस्तो स्वागत है आपका स्रीगुरु अकेडमी में मैं मनु बर्मा आपका सुक्रिया हार्दिक अबने दिन करता हूँ दोस्तो आज मैं आपके लिए NCRT का जो जो जोग्राफी का चैप्टर है यानि कि जोग्राफी आपका जो सब्जेक्ट हो इसमें क्लास 6 का चैप फर्ष लेकर आया हूँ जो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट है दोस्तो खास कर यदि मैं आपके लिए बताऊं तो पेपर टू के लिए तो बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट है 90% आपका यहीं से फसने बाला है 90% क्या दोस्तो 100% आपका यहीं से फसता ह यह चीज मैं आपको बता दे रहा हूँ, एक बार फिर कहना चाहूँगा कि EBS में, EBS में आपका 100% आपका NCRT से ही आता है, तो आप इसको बिल्कुल भी मत छोड़ें दोस्तों, ठीक है, लेकिन यह आपका पेपर 1 और पेपर 2 दोनों में ही आता है, ठीक है, यह जो आपका च क्योंकि यहां हम बात करते हैं सिर्फ और सिर्फ सिख्षक बरती की, तो चलिए, स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पहले तो दोस्तों हमें यही पता होना चाहिए, कि जोग्राफी, सबसे पहले तो यही पता होना चाहिए, कि दोस्तों जो हमारा भूगोल है, हिंदी में क्या क यही कोश्चन आपका कई बार आ चुका है कि जोग्राफी किस भाहसा का सब्द है तो आप कहोगे ग्रीक भाहसा का सब्द है ठीक है दोस्तों और ग्रीक भाहसा के किस सब्द से मिलकर बना है तो आप कहोगे जियो प्लस ग्राफिया जियो प्लस ग्राफिया से मिलकर बना है ज प्लस ग्राफिया इसको आप ध्यान रखेंगे ठीक है दोस्तों अब दोस्तों इसमें जब हम आगे बढ़ते हैं तो हमें जो फर्स चैप्टर है उसमें मिला कि तारे क्या होते हैं तो तारों के बारे में जानेंगे तो ऐसे खगोली पिंट जिनका स्वैम का प्रिकास होता है यानि कि अपना प्रिकास होता है और उसमा भी होती है उसे ही हम क्या कहते हैं तारी कहते हैं दोस्तो ठीक है ये एक साधर लेंग्विज थी लेकिन दोस्तो NCIT में क्या लिखा हुआ है कि बे खगोलिये पिटे जिनका स्वयम का प्रिकास भी होता है और दोस्तो उसमा भी होती ह है और उसमा भी होती है और दूसरी important चीज ये तथा बे उसे बड़ी मात्रा में उत्सरजित भी करते हैं दोस्तों उत्सरजित भी करते हैं इस चीज को आप ध्यान रखिए ठीक है उनका खुद का तो होता है लेकिन उत्सरजित भी करते रहते हैं बढ़ाते भी रहते हैं उस अगर हम बात करते हैं कि तारों के बिविन समूहों द्वारा बनाई गई बिविद आकर्तियां नचत्र मंडल कहलाता है जैसे अरसा मेजर तथा बिग भी है अब दोस्तों दूसरा कोशन यहां से बनता है कि नशत्र मंडल क्या होता है तो आप कहोगी तारे होते हैं छोटे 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 नहीं दोस्तों बहुत बड़े होते हैं मैं आपके लिए बताना चाहूँगा यहां से हमें छोटे देखते हैं क्यों क्योंकि वह हमसे बहुत ज नशत्र मंडल कहलाता है जैसे आपका नाम रख दिया गया है अर्षा मेजर और दूसरे का बिग वियर रख दिया गया है दोस्तो ठीक है अब हम दोस्तो आगे जब हम बढ़ते थे तो हमें आगे यहां पे मिला कि सबसे आसानी से पहचान में आने वाला जो नशत्र मंडल है वह सब्तरिसी है जिसे साथ तारो का समूवी कहा जाता है जो कि अर्षा मेजर का एक भाग है दोस्तो कोशन यहां से बनता है कि सबसे आसानी से पहचान में आने वाला नशत्र मंडल कौन सा है तो आप कहोगे सब्तरिसी कौन सा दोस्तो सब्तरिसी है और सब्तरिसी किसका भ होता है दुर्ब तारा हमेशा उत्तरी दिसा में होता है सुबह को आप देखेंगे तो आपको उत्तरी दिसा में ही हमेशा मतलब उत्तरी दिसा में देखता है चाहें सुबह को देखें या रात में साम को देखें तो आपको उत्तरी दिसा में ही देखेगा इस चीज़ को आप धुरुव तार ऐ तो धुरुव तारा देख लेंगे हम किस दिसा में होता है वो उत्तर दिसा में ही होता है हमेशा इस्थिर रहता है दोस्तो तो पहले के जो लोग थे बो धिसा का जो अनुमान लगाते थे वो तारों को देख कर ही लगाते थे अब एक important question यहां से यह बनता ह कि धुरुब तारे की जो पहचान कर सकते हैं किसकी साहता से कर सकते हैं तो आपका होगे सब्तरिसी तारे जो हैं उनकी साहता से हम धुरुब तारे की पहचान कर सकते हैं कैसे कर सकते हैं दोस्तो यहां पर इस चित्र के मादम से देख लेंगे दोस्तो ठीक है अब दोस्तो यह यहां पर अगर हम देखें दोस्तों तो यहां पर आप देख रहे होंगे यह जो आपको तारे दिख रहे हैं एक यह है 2,3,4,5,6,7 यह जो साथ तारे आपको दिग गए, यही आपके क्या है, यही आपके सबतरिसी तारे हैं, यही आपके सबतरिसी तारे हैं दोस्तों, और यहां से यदि हम सीधा देखते हैं, तो यह आपका दुरुब तारा मिलता है, तो ध्यान रखना है कि सबतरिसी तारे की यह जो दो ता आगे अब आगे चलते हैं दोस्तो हमें मिलता है ग्रह क्या होते हैं ग्रह क्या होते हैं तो आप सभी लोग इसको जानते भी होंगे कि बेखवोल ये पिंड जिनका स्वयम का प्रकास नहीं होता है तथा बेतारों के प्रकास से ही प्रकासित होते हैं ग्रह कहलाते हैं दोस्तो इसको आप ध्यान रखेंगे कि ग्रह कहलाते हैं ठीक है नेक्षम बात करते हैं कि प्लैनेट जो ग्रह है ग्रह को इंग्लिश में क्या कहते हैं तो प्लैनेट कहते हैं आप सबी लोग भली माती जानते हैं लेकिन जो planet सब्द है उसकी उत्पत्ती किस भासा से हुई है तो आपको ग्रीक भासा के से हुई है और ग्रीक भासा के किस सब्द से हुई है तो आपको ग्रीक भासा के सब्द से हुई है तो आपको ग्रीक भासा के सब्द से हुई है जिसका अर्थ है परिभ्रमक अर्था चा चारोर गूमने वाला आपका planet कहलाता है दोस्तों इसको आप धयान रखें दियान रखें कोशन आपके कैई यहां पर बन्ते हैं पहला कोशन किस भाधा का सब्द है तो आप को गूरीक भासा का आठ गिरे हैं कुल कितने हैं आठ गिरे हैं कोशन यहां से इसी मतलब इसी में कन्फिजन पैदा कर देता है किस टाइप से कि मतलब प्रत्वी के समान कितने गिरे हैं प्रत्वी के समान और कितने गिरे हैं तो बच्चे कन्फिज जाते हैं और वहाँ पे आठ लगाते हैं जब चीज भी रहती है ठीक है और कुल पूछेगा प्रतवी मतलब ग्रह कितने तो आप कहोगे आठ होते हैं कौन-कौन से तो बुद्ध, सुक्र, प्रतवी, मंगल, ब्रसपती, सनी, अरोन, बरोन दोस्तो आप इनके English name भी याद कर लीजिए क्योंकि कभी-कभी आपके English name दे दिया जाता है हम क्या कहते है English name में तो Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus और Neptune इनके आप English name भी याद कर लीजिए ये बहुत important है क्योंकि यहां से भी question आ जाता है दोस्तो ठीक है बिल्कुल भी वीडियो को skip मत करिए क्योंकि यहां से आपके question 100% बनते ही बनते हैं ठीक है तो सबसे पहले आप देख रहे होंगा यह आपका सूर्य है यह बुद्ध है यह सुक्र है यह प्रत्वी है यह मंगल है सॉरी कहीं मिश्टेक होगी क्या इसमें थोड़ा सा मुझे लगता है प्रत्वी यह है दोस्तो बुद्ध यह बुद्ध है यह सुक्र यह प्रत्वी यह मंगल यह ब्रस्पति यह सनी यह अरुण और यह बरुण दोस्तो आपकी यह आठ ग्रह होते हैं अब दोस्तो कोशन आपसे यही से पुछ रहा है कि सूर के सबसे पास ग्रह कौन सा है तो आपको सबसे पास कौन सा दिख रहा है तो दोस्तो बुद्ध दिख रहा है जिसे क्या कहते हैं इंगलिश में मरकरीद कहते हैं दोस्तो ठीक है दूसरा कोशन ये बनेगा प्रतवी से सबसे दूर ग्रह कौन सा है तो आप कहोगे कौन सा है दोस्तो नेप्चियून है जिसे हम क्या बोलते हैं बर्ण बोलते हैं दोस्तो आप इसको ध्यान रखेंगे ठीक है नेक्स्ट कोशन यहां से ये बनता है कि प्रतवी के सबसे दिग्रह कौन सा है तो आप क्या कहोगे दोस्तो आप कहोगे दोस्तो क्या है तो आप कहोगे सुक्र है दोस्तो प्रतवी के सबसे दिग्रह मुचा जाएगा तो आप कहोगे सुक्र है कोशन कई प्रकार से बनता है यहां से मैं आपके लिए सारे कोशन्स बताऊँगा और अगला कोशन आता है कि ऐसे कौन से ग्रहे हैं जिनके चारो और बले पाए जाता है तो आप याद रखोगे पहला तो सनी है आप सब लोगों के लिए पता होगा दूसरा मैं आपको बता दूँ कि जो ब्रस्पती है उसके चारो और भी बले पायाते हैं लेकिन यदि उप्सन में सनी दिया हुआ है तो आप ब्रस्पती को नहीं लगाएंगे यदि सनी नहीं है तो ब्रस्पती को लगाएंगे और मैं आपको बता दूँ कि बरुन के चारो और भी आपका जो चला पाया जाता है आप इस चीज को ध्यान रखेंगे दोस्तों ठीक है सेशन थोड़ा बड़ा हो सकता है दोस्तों लेकिन आपको टेंशन नहीं लेना कि आपके कोश्चन यहां से बनने हैं बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक है तो आप बोर मत हो यह मैं आपको बोर होने भी नहीं दूँगा फिलाल तो आप कंसंटेट करके वीडियो देखे ठीक है अगला कोश्चन यहीं से बनेगा सबसे छोटा गरे कौन सा है तो आपको सबसे छोटा कौन सा दिख रहा है आप हंडिड परसंट के दोवारे भाई बुद्ध दिख रहा है या हरा गरे कौन सा है तो आप कोगे बरुन आपका हरा गरे हो जाता है दोस्तो ठीक है पीला गरे कौन सा है तो आप कोगे सुक्र है और लाल गरे कौन सा है तो आप कोगे मंगल है इन सारी चीज़ों को आप नोट करते चलिए दोस्तो बहुत सारे कोश्चन मैं यहां से कबर कर यहां रहा हो यदि आप ध्यान से फ़ल रहे होंगे तो नोट करते हुए चलिए दोस्तो थीक है भोत ही important है नोट करना अगला question यह बनता है दोस्तों यहां से कि सुबह का तारा कौन साहे और साम का तारा कौन सा है तो सुबह का तारा आपका जो सुक्र है उसे ही सुबह का तारा और जो आपका साम का तारा पूंचा जाएगा तब भी आपका सुक्र ही होगा और प्रतवी की जुड़वा बहन पूंची जाएगी तब भी आप सुक्र ही कहेंगे दोस्तों ये इंग्लिश में भी लिखके आ जाता है morning star और evening star तब भी आप सुक्र को ही लगाएंगे इनके English name आप याद कर लीजे दोस्तों बहुत ही important है अगला question ये बनता है कि सबसे गर्म ग्रह कौन सा है तब भी आप सुक्र को लगाएंगे कि सबसे गर्म ग्रह कौन सा है अब दोस्तों यहां से एक question ये बनता है कि कौन से ग्रहों के बीच में छुद्र ग्रह पाई जाते हैं तो आप कोगे ये आपको पट्टी दिख रही है ना दोस्तों ये वाली आपको पट्टी दिख रही होगी ये वाली ये वाली आपको पट्टी दिख रही है यही पट् दोस्तो यदि आपने concentrate के साथ पढ़ा होगा ना तो कम से कम यहां से मैंने आपके लिए 25 से 30 question बना दिये और यहां से question हर बार आता है दोस्तो हर बार question आता है तो इसको अच्छे से concentrate के साथ देखिए दोस्तो ठीक है अब बढ़ते हैं आगे आगे जब हम बढ़ते हैं तो हमे भला कर क्या बन जाता है सौर मंडल लेकन ऐसा नहीं है दोस्तो पंपउर हमते हैं और मैं अब यादि आपको समझा अच्छे स्दीक है next हम बात करते हैं कि यहां पर होड़ासा देखि लेते है इनके लिए थोड़ासा एक बार फिर से अच्छे से दोस्तों यहाँ पर यदि हम देखते हैं तो बही है सेम कंडिशन आपको कुछ चीज़ें इसमें समझने होंगी जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं बले आपको दिखा रहा रहा ते न मैं तो इसमें भी बले पाए जाते हैं सनी में भी ब्रहसपती में भी बले पाए जाते हैं नेप्चुन यान के वरॉण में भी बले पाए जाते हैं और आपका अरॉण में भी बले पाए जाते हैं कहने का दात पर यह है कि आपका चार ग्रह हैं यान कि जो आउटर प्लानेट होते हैं बाहे प्लाइनेट हैं बाहे ग्रह जो हैं उन सभी में आपके बले पाई जाते हैं लेकिन दोस्तों कोशन यहाँ पर आकर फ्रस्ता है कि यदी कोशन में आपका आपका सनी दिया हुआ है तो सबसे पहले आपको सनी लगाना है otherwise को छोड़ देना है सबी को अगर option में sunny नहीं है तो आपको ब्रसपती दिखता है तो ब्रसपती को tick कर देंगे Neptune दिखता है उसको tick कर देंगे Uranus दिखता है उसको भी आप tick कर देंगे ठीक है तो 4 gray होते हैं जिनके 4 और बले पाई जाते हैं चले पाई जाते हैं यह आप ध्यान रखेंगे दोस्तो ठीक है बहुत ही important है दोस्तो ध्यान रखना है इसके लिए बहुत अच्छे से ध्यान रखना है ठीक है मुझे selection चाहिए इस बार आपका 100% अगला question यह आता है दोस्तो यहीं से कि सबसे सबसे ज़्यादा उपग्रह किसके है ठीक है सबसे ज़्यादा उपग्रह किसके है तो आपका वो ब्रसपती के है लेकिन दोस्तो मैं आपके लिए बताना चाहूंगा कि ब्रसपती के सबसे ज़्यादा उपग्रह नहीं है ब्रहस्पति के सबसे ज़्यादा उपग्रह नहीं है आज की डिट में सबसे ज़्यादा उपग्रह सनी के हो चुके हैं सनी के उपग्रह ब्रहस्पति से ज़्यादा हो चुके हैं इस चीज को आप ध्यान रखें कोश्चन यहाँ पर एक यह आता है कि प्रथभी के कितने उपग्रेह है तो आपको ब्रथभी का ये की ही उपग्रेह है जिसका क्या नाम है चंद्रमा, आपके चंदा मामा ठीक है? आप धियान रखेंगे अगला question ये आता है एसे कौन से जिनका कोई भी उपग्रेह नहीं है तो प्रत्वी के पास में जो दो ग्रह है उनका कोई उपग्रह नहीं है यानि कि एक आपका बुद्ध का कोई उपग्रह नहीं है एक सुक्र का कोई उपग्रह नहीं है इसको आप ध्यान रखेंगे दोस्तों ठीक है इस से यादा आपसे कोशन नहीं पूछा जाएग कि ये अब ग्रह की सेड़ी में नहीं आता है दोस्तो तो कोशन बहुत ही अच्छा है आप इसको ध्यान रखेंगे ठीक है दोस्तो चलते हैं आगे बढ़ते हैं दोस्तो हमें मिलता है सूर क्या है तो हमने अभी आपको बताये था कि तारे क्या होते हैं तो हमने अभी आपको उपलब्द कराता है आपने दिखा होगा कि हमारी प्रत्वी पे क्या हमारे पास जो प्रत्वी है तो प्रत्वी में सनलाइट है तो आपको नहीं है रोसनी नहीं है दोस्तो जब तक सूर नहीं निकलता है क्या हमारे यहां रोसनी होती है तो आपको नहीं होती बिल्कुल नही कई मर्तवा यह कोस्चन आ चुका है कि सूर की प्रतवी से दूरी कितनी है तो आपको उए लगवग 15 करोड किलनी दूरी है दोस्तो अगला कोशन ही आता है कि पौराने के रोमन कहानियों में सूर देबता को क्या और आ चुका है तो आप कहा जाता था सोल कहा जाता था दोस्तो पौराने के रोमन कहानियों में सूर देवता को सोल कहा जाता था ये चीज आप ध्यान रखेंगे बहुत ही important topic है दोस्तो ठीक है अब दोस्तो आगे बढ़ते हैं तो हम यहाँ पर देखते हैं ये थोड़ा सा आप ध्यान रखेंगे यहाँ से question कई वार आता है दोस्तो कि geology geology में किसका अध्यन होता है तो आप कहोगे प्रथवी का अध्यन जानते होगे लेकिन geometry क्या होता है तो होता है प्रथवी का मापन मापन और अध्यन में बहुत बड़ा difference होता है अगर हम चलते हैं देखते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं दोस्तो geoide कहते हैं जैसे प्रथवी का आकार का येदी हमें कोई कोई अगर पिंड दिखाई देता है तो हम उसे geoide बोल सकते हैं दोस्तो तो यहाँ से इन questions को बहुत अच्छे से दिहान रखना है कि geology क्या होता है तो आपको वो प्रथवी का अध्यन प्रथवी का अध्यन जो आपका है वो geology कहलाता है और geometry क्या होता है तो आपको वो प्रथवी का मापन होता है दोस्तो geoide क्या होता है तो आपको वो प्रथवी के आकार के अनुरूप होता है आप चलते हैं थोड़ा सा आगे, टिक है, अब यहांपर देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर थोड़ा सा एक छीज आप ध्यान रखी दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँवा, आपने देखा भी होधा कि यह जो chapter है ना बहुत ही important chapter है और बहुत ही बड़ा chapter था दोस्तो, मैंने आपके लिए इसमें सारे important points लिये हुए हैं, यहां से आपका एक भी question बाहर नहीं जाएगा, दोस्तो इस एक chapter को कराने के लिए आप पूरे YouTube पर दोस्तो वीडियो खोज लीजिए, किसी का भी वीडि समिरिट में ही कबर करा दूँगा गैरंटी देता हूं áp बस बने रहें दोस्तों ऐबको जाना नहीं है पस यहां से अच्छा लगे तो like, Share and subscribe बनता दोस्तों बस मस्त रहें खुस रही मुझे कुछ नहीं चाहिए दोस्तों बस मस्त रही आप तयारी करते रहे ठीक है अब दोस्तों बात करते हैं कि खगोली पिंडों एबम उनकी गती के संबंद में अध्यन करने वालों को खगोल सास्तरी कहते हैं कोशन यहाँ पर यह बनता है खगोल सास्तरी किसे कह तो आप को खगोलिय पिंड दोस्तों खगोलिय पिंड क्या होते हैं तो आकास में आपको जो मतलब हमारा आकास गंगा है जो हमारी हमारी आकास गंगा का नाम क्या है दोस्तों तो मिलकी भी है क्या नाम है दोस्तों मिलकी भी है इसको भी आप ध्यान रखी दोस्तों ठीक है त जैकर उनकी कुछ अलग अलग क्वआलीटी शोती हैं उनकी विजार से हम ग्रह के देते हैं और तारे कहे matter के देते हैं इस तरीके से उनको कहें जैसे तो आप समझ चुके होंगे क्या होता है तो खगोल ये पिंड एमो उनकी गती के संबंद में जो अध्यन करते हैं जो बैग्यानिक होते हैं उन्हें ही हम क्या कहते हैं खगोल सास्तरी कहते हैं दोस्तों ठीक है आरे भटे सबसे प्राचीन भारत के प्रिसिद खगोल सास्तरी थे कोशन यहां से बनता है कि भारत के सबसे प्राचीन खगोल सास्तरी कौन थे तो आप कहोगे आरे भटे थे दोस्तों कौन थे आरे भटे सबसे प्राचीन खगोल सास्तरी थे इस चीज़ को आप ध्यान रखोगे ठीक है दोस्तो अब दोस्तो बात करते हैं प्लूटो के बारे में जो बात करते हैं तो आपने दिखा होगा कि प्लूटो पहले ग्रह माना जाता था पहले ग्रह माना जाते थे नौ लेकिन प्लूटो को अगस्त 2006 में ग्रह की सिरनी से निक कोश्चन आजा कि निम्ड मेंसे कौन सा बॉना ग्रह थारत को लूट दिया होगा फिर आपको 2003 love 317 2003 फोंचा जाता है कि निम्ड मेंसे कौन सा बॉना ग्रह नहीं है दो servicio पता होगा कि प्लूटो दोजार तीन यूवी 313 और सीरस ये बॉनिक रहे हैं जब आपको पता होगा तब यह आप पोश्चन को कर पाएंगे दोस्तों ठीक है चलते हैं आगे बढ़ते हैं यहां पर दोस्तों सबसे पहले यह दी देखते हैं कि प्रकास की गती के बारे में यह हम जानते है कि प्रकास की गती कितनी है तो आप कहोगे कितनी है दोस्तों तो 3,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, प्रत्वी से सूर की दूरी इन दोनों चीजों को आप ध्यान रखेंगे बहुत ही important topic है ठीक है अब हम बात करते हैं दोस्तों हाँ एक कोशन यहां से यह बनता है कि प्रकास को प्रत्वी तक आने में कितना time लगता है तो आपको आठ मिनिट लगते हैं दोस्तों कितना इंतरिक से देखने पर नीली दिखाई देती है इसी लिए उसे नीला ग्रह कहा जाता है और यह एक अदवुत ग्रह भी कहा जाता है अदवुत क्यों है क्योंकि हमारा एक ही ऐसा ग्रह है जिस पर जीवन संभव है जहां पर इस प्रकार की जलवायू है, पेणड़ पौदे हैं, ये सारी चीजें हमारी प्रत्वी पर ही उपलब्ध है, और कहीं आपको नहीं मिलेंगी, इसलिए ये क्या है, आपका अद्वुत ग्रह कहलाता है, ध्यान रखेंगे इसको, अगला कोशन ये है, प्रत्वी का उप्रह कौन सा है तो आप का वो चंद्रमा कितने उपगर हैं प्रत्वी के तो एक ही उपगर है प्रत्वी का एक ही उपगर है वो है आपका चंद्रमा प्रत्वी से चंद्रमा की दूरी कितनी है तो आपका वो तीन लाख चौरासी हजार चार सो किलो मीटर इन तीन कोश्चन को आप बहुत ही ध्यान से रखोगे कि प्रतिवी से सूर की दूरी ठीक है प्रकास की चाल ध्यान रखेंगे और यहाँ पर यह ध्यान रखेंगे प्रतिवी से चंद्रमा की दूरी कितनी है तो आप कहोगे कि चंद्रमा प्रतिवी का एक चक्कर 27 दिन में पूरा कर लेता है दोस्तो ठीक है अब हम दोस्तो एक और इंपोटेंट चीज जानते हैं कि चंद्रमा पर जाने बाले जो प्रतम व्यक्ती थे वो कौन थे तो आप कहोगे नील आर्मि स्ट्रॉंग बिस्व की बात होड़ी दोस्तो यहाँ पे कि बिस्व में सबसे पहले चंद्रमा पर कौन गया था तो आप कहोगे नील आर्मि स्ट्रॉंग लेकिन दोस्तो आपको कमेंट करके बताना ये है कि भारतिये प्रिथम भारतिये कौन थे जो सबसे पहले चंद्रमा पर गए थे दोस्तो ठीक है चलि मैं आपको बता देता हूंग, आपको पता भी होगा, राकेश सर्माजी थे, जो सबसे पहले चंद्रमा पर गए थे, और जो मूल रूप से भारती थे, ठीक है दोस्तों, अब हम दोस्तों यहाँ पर बात करते हो उपग्रह की, उपग्रह की जब हम बात करते हैं, तो अंद्रमा, फोबोस, डिमोस, यह आपके उपग्रह हैं, ठीक है, लेकिन कुछ कृत्म उपग्रह की बात होती है दोस्तों, कृत्म उपग्रह का मतलब क्या होता है, जो मानव निर्मित होते हैं, मानव के द्वारा बनाई जाते हैं, वो आपके कृत्म उपग्रह कहलाते हैं इनके नाम आप से पूछा जाता है question में तो inset, IRS और educet inset, irs और educet ये आपके कृतिम उपकर है यह आप ध्यान रखेंगे यहां से question कई बाराता है कि कृतिम उपकर है, कौन से है कृतिम भारती उपकर है कौन से है तो आप कहोगे inset, irs और educet ये आपके कृते मोपकर हैं तो आप इसको ध्यान रखेंगे अगला कोशन आता है उलका पिंड क्या होता है दोस्तों उलका पिंड क्या होता है तो मैं आपके लिए बता सकता हूँ कि धूल मिट्टी गैस के ठोस चमकीले चोटे-चोटे पिंड जो एक इस्थान से दूसरी स्थान पर चमकते हुए जाते प्रतित होते हैं कभी-कभी आपने देखा होगा कि रात्री के समय आप ऊपर देख रहे होंगे आस्मान की तरफ और आस्मान में आपको चमकता हुआ जाता हुआ दिखता है कि मतलब ऐसा लग रहा है कि एक जलती हुई चीज मतलब जा रही है आप लोग कभी कभी कुछ लोग गाओं बे कुछ लोग कहते हैं कि आत्मा जा रही तो ऐसा कुछ भी नहीं होता वो उलका पिंड ही होता है वो क्या होता है कि मतलब घरसन के कारण जलने लगता है प्रत्वी से घरसन के कारण जलने लगता है जिससे वो चमकता हुआ जाता हुआ प्रतीत होता है और एक चीज और ये था अभी तक उलकापिंड जो आपको चमकता हुआ प्रतीत होता है कि जा रहा है लेकिन एक होता है उलकास्म दोस्तों क्या होता है उलकास्म यहाँ पर गिरता है उसे ही हम क्या करते हैं उलकासम बोलते हैं कभी-कभी आपने घटनाई सुनी होगी कि प्रत्वी पर मतलब बड़ा सा पत्थर आकर गिर गया तो बोगा क्या होता है उलकासम ही होता है दोस्टो ठीक है तो इसको आप ध्यान लखेंगे बहुत ही important point है दोस्तो ठीक है दोस्तो I hope आपको वीडियो अच्छी लग रही होगी और अच्छी लग रही हो तो like, share, subscribe बनता है दोस्तो और एक बार इसको थोड़ा सा यहाँ पर थोड़ा सा और समझ लेते हैं यहाँ से जो question बनते हैं दोस्तो और एक मेट रुकिए माफ करीज़ा थोड़ा दोस्तो यहाँ पर जो question बनते हैं थोड़े से एक दो question और आई हूप थोड़े मुझे लग रहा है छूट रहे हैं तो मैं आपके लिए बता देता हूँ हाँ दोस्तो एक question यह बनता है आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि यह आपको क्या दिख रहा है यह आपको सन दिख रहा है और यह आपको बुद्ध दिख रहा है यह आपको सुक्र दिख रहा है यह प्रथवी यह मंगल और बाकी तो आपको दिख रहे हैं तीसरे क्रम पर आती है तो यह चीज़ आप ध्यान रखिए अगला कोशन यहां से यह बनता है दोस्तों कि प्रत्वी आकार के अनुसार प्रत्वी का इस्थान कौन सा है तो आपको पांचमा इस्थान है यहां पर आप इस चीज़ को याद रखोगे यह बहुत ही इंपोर्ट यहां पर देख रहे हूंगे कि बाकी जो और गिरह हैं उनकी एक निश्चित परक्रिमा है लेकिन प्लूटू आप देख रहे हैं यह कहां से आया और यह यहां से आकर बीच में घुस गया तो इसलिए इसको ग्रह की सेनी निकाला गया क्योंकि थोड़ा सा मस्त मॉला टाइ मतलब कोई निश्चित परक्रिमा नहीं करता था निश्चित रूप से इसलिए इसको ग्रह की सेनी से निकाल कर बॉने ग्रह की सेनी में रख दिया दोस्तों ठीक है आई होप आपको सारा मैटर समझ में आया होगा और यदि समझ में आया हो दोस्तों तो वीडियो को लाइक निश्चे सफलता चाहिए तो आप आ सकते हैं हमारे पास स्री गुरु अकेडमी के पास ठीक है क्योंकि हम यहाँ पर बात करते हैं सिर्फ और सिर्फ सिक्षक बरती कि दोस्तों 100% सफलता की गरंटी लेते हैं